दोस्तों नमस्कार। मोदी सरकार की धड़कनें बढ़ी हुई हैं कि Rahul Gandhi ने अगर किसी बड़ी अदालत में अपील नहीं की तब क्या होगा। धड़कनें इस रूप में बढ़ी हुई है कि अगर Rahul Gandhi मानहानि के मुकदमे के तहत और फैसला आने के बाद अब जेल चले गए तो क्या होगा। सभी को पता है कि मानहानि के मामले में जेल किसी को होती नहीं है, लेकिन Rahul Gandhi को जेल हुई है। तो क्या जिस स्क्रिप्ट को मोदी सरकार ने लिखा या मोदी शाह ने लिखा, वो स्क्रिप्ट इस बीच में डगमगाने लगी है? क्योंकि जिस तरीके से विपक्ष एक के बाद एक एकजुट होता चला जा रहा है, एक के बाद एक राजनीतिक दल विपक्ष के साथ खड़े होते चले जा रहे हैं, उसमें पहला संकेत सरकार के लिए सबसे मुश्किल भरा यह है कि अगर Rahul Gandhi या Congress की तरफ से कोई अपील अगर कोर्ट में नहीं की गई तो जो स्क्रिप्ट निर्धारित थी उससे हटकर अब राजनीति और रणनीति को कौन साधेगा। क्योंकि Rahul Gandhi ने जैसे ही parliament के भीतर देश के प्रधानमंत्री के संबंध देश के सबसे बड़े कॉरपोरेट गौतम अडानी से जोड़े और पूछा रिश्ता क्या है, और उसके बाद एक के बाद एक आरोप लगाते हुए तथ्यों को रखना शुरू किया। उन तथ्यों को रखने के बाद parliament ने उनके भाषण को चाहे मिटा दिया या कहें हटा दिया, लेकिन उसके हफ्ते भर के भीतर ही वह पुराना मामला सूरत की अदालत में खुल गया, क्योंकि गुजरात हाईकोर्ट ने निर्देश दिया। और जब निर्देश दिया तो उसके बाद फैसला सुरक्षित भी रखा गया और मौके की नजाकत और parliament की स्थिति को देखते हुए झटके में फैसला भी आ गया। और फैसला देने के तुरंत बाद यह मानकर चला जा रहा था कि जमानत के लिए अपील होगी, जमानत के लिए अपील हुई और 30 दिनों की जमानत भी दे दी गई। लेकिन दिल्ली की parliament इस बात का इंतजार नहीं कर रही थी कि जमानत के वक्त और उस दौर में वह कहां क्या अपील करेंगे। यहां तो सरकार को मैसेज देना था, तो मैसेज उन्होंने खुले तौर पर दे दिया कि 2 बरस की सजा और सजा के मार्फत अब जो है उनकी संसद सदस्यता रद्द। लेकिन ध्यान दीजिए, उसी 24 घंटे के भीतर एक झटके में मानहानि का मामला धीरे-धीरे ओबीसी के दायरे में जाकर खड़ा करने की कोशिश भी शुरू हो गई। सब कुछ अगर राजनीतिक तौर पर स्क्रिप्टेड रहा, और यह सवाल गुजरात के भीतर से भी कई कांग्रेसियों ने उठाया और जो जानकार Rahul Gandhi के करीब के हैं उनकी तरफ से भी एक मैसेज तो यह भी आया कि Rahul Gandhi नहीं चाहते थे कि जमानत के लिए भी अपील हो, यानी मानहानि के मामले में अगर उनके खिलाफ फैसला गया है तो वो सजा भुगतने को तैयार है, जमानत क्यों ले। लेकिन वहां के जो वकील थे वो जाहिर है आज के वकील नहीं है, 47 बरसों से सूरत की अदालत में वहां पर वह जिरह कर रहे हैं, किताब भी लिख चुके हैं, एक फिल्म भी बना चुके हैं।
और गुजरात के भीतर किसकी किस रूप में चलती है यह तो कांग्रेसी नेताओं की फहरिस्त से गुजरात में समझा जा सकता है, जहां bjp के इशारे पर कांग्रेसी नेता भी चलने को मजबूर हो जाते हैं। तो क्या Rahul Gandhi जमानत भी नहीं चाहते थे और इस बात को वहां पर मौजूद वकीलों की टीम ने नहीं समझा, या वहां पर उस वक्त कोई वरिष्ठ कांग्रेसी नहीं था जो राहुल की बात को समझा पाता? और इस सिलसिले को मौजूदा वक्त में अगर लेके आइएगा तो राजनीति जो bjp सत्ता ने स्क्रिप्ट के हिसाब से तैयार की, वो दरअसल अब डगमगाने लगी है। डगमगा इसलिए रही है क्योंकि विपक्ष एकजुट हो रहा है। डगमगा इसलिए रही है क्योंकि parliament चल नहीं पा रही है। डगमगा इसलिए रही है क्योंकि स्थिति अब काले कपड़े पहनकर विरोध करने तक आकर खड़ी हो गई है। डगमगा इसलिए रही है कि एक के बाद एक पॉलिटिकल पार्टी अब ईडी के खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं। डगमगा इसलिए भी रही है कि राष्ट्रपति तक के दरवाजे को खटखटाने की परिस्थिति में विपक्ष आकर खड़ा हो गया है। और डगमगा इसलिए भी रही है, अगर मानहानि के मामले में फैसला देकर किसी को जेल भेजा जाए और वो Rahul Gandhi हो, तो इतिहास के पन्नों में इस बात का जिक्र बार-बार सत्ता के भीतर हिलोरे डाल रहा है कि जेल चले गए Rahul Gandhi तो फिर 2024 में कोई मुद्दा उनके सामने नहीं बचेगा। न भ्रष्टाचार जो ईडी के जरिए और सीबीआई की जांच के जरिए उठाते हैं, या विपक्ष के ऊपर जो भ्रष्टाचार के आरोप थोपते हैं, या फिर अपने विकास की चकाचौंध दिखाते हैं, या फिर डिजिटल और मेक इन इंडिया का जिक्र करते हुए अंतर्राष्ट्रीय तौर पर ख्याति और चमक को लगातार प्रचार प्रसार के जरिए दिखलाते हैं। मुद्दा तो यही रहेगा कि Rahul Gandhi जेल में है, और अगर जेल में है और इस सजा के मायने को समझे तो जेल जाकर यह इतनी छोटे मामले में सजा दी गई, इतनी बड़ी सजा जिसको लेकर कभी भी अपील की जा सकती है। यानी जैसे ही अपील होगी वैसे ही वह जेल के बाहर आ जाएंगे। तो क्या यह एक ऐसी रणनीति है जो Congress के अनुकूल है या विपक्ष के अनुकूल है और सत्ता के प्रतिकूल इस मायने में है कि उसकी धड़कनें वाकई बढ़ी हुई है? क्योंकि एक के बाद एक आरोपों के सिलसिले को अभी तक वो लगाती रही, लेकिन बीते एक हफ्ते में अगर ध्यान दीजिए तो मामला वहीं पर अटका हुआ है। और अगर दो हफ्ते से देखिए तो वही अडानी और मोदी के संबंधों का जिक्र और जेपीसी की मांग और धीरे-धीरे मामला फैलता चला जा रहा है। और आज ही यह मामला वहां से निकलकर प्रोविडेंट फंड के पैसे तक पर आकर चला गया कि कैसे ईपीएफओ का पैसा भी अडानी के कंपनियों में लगाया गया, Adani ports and special economic zone और दूसरा अडानी इंटरप्राइजेस में, जो एनएसई 50 के साथ जुड़ी हुई है और तकरीबन डेढ़ लाख करोड़ की रकम शेयर में उनके जरिए लगी हुई है। यानी इस देश के पेंशन धारकों का पैसा भी, और एसबीआई और एलआईसी का जिक्र तो पहले भी है। तो जरा इस कच्चे चिट्ठे को आज समझने की कोशिश इसलिए कीजिए कि सरकार की धड़कनें यकीनी तौर पर बढ़ी है कि क्या वो अपने कटघरे में फंस तो नहीं गई, और अगर फंस गई है तो रास्ता उसके सामने क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, हर न्यूज चैनल पर bjp का प्रवक्ता आकर इस दौर में यही कहता है, आप किसी भी बड़ी अदालत में जा सकते हैं, वहां चले जाइए और ये फैक्ट है कि मामला ये क्वैश हो जाएगा, यानी एक झटके में खत्म हो जाएगा जैसे ही आप अदालत के दरवाजे पर जाएंगे। लेकिन अदालत के दरवाजे पर अगर नहीं जा रहे हैं और एक मैजिस्ट्रेट के आदेश पर Rahul Gandhi को जेल भेजा जा रहा है तो फिर जेल ही चले जाते हैं और आप अपनी राजनीति को साधिए, क्योंकि सबको पता है, चाहे वो parliament के भीतर का सवाल हो या विधानसभाओं के भीतर का सवाल है, इस देश में दागियों की तादाद कम नहीं और मोदी कैबिनेट के भीतर भी लगभग दो दर्जन मंत्रालय या मंत्री जो हैं उन पर दाग लगे हुए हैं, जो एडीआर की रिपोर्ट बहुत साफ तौर पर बतलाती है किस पर कौन से दाग लगे हुए हैं। उस दाग के दायरे में जो आरोप है वो हत्या तक के भी हैं। जो कैबिनेट मिनिस्टर्स का जो हम जिक्र आपको इस देश में मोदी मंत्रिमंडल का जिक्र कर रहे हैं, बाकियों की परिस्थिति तो भूल जाइए। 212 सांसद अगर दागी हैं और इस देश के भीतर में 1278 विधायक अगर दागी हैं तो किसको किस रूप में जेल में होना चाहिए, यह कोई दूर की गोटी नहीं है। लेकिन अगर एक मैजिस्ट्रेट के जरिए भेजा गया है तो उस प्रक्रिया को जरा पहले समझ लीजिए। Rahul Gandhi भाषण देते हैं फरवरी के महीने में और जैसे ही सात फरवरी को भाषण देते हैं, सोलह फरवरी को अचानक से स्टे वापस ले लिया जाता है। कौन सा स्टे? वही केस जिसमें फैसला सुनाया गया, क्योंकि सोलह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को शिकायत दर्ज कराई थी पूर्णेश गांधी ने, जो सूरत की अदालत में दर्ज है, और बार-बार उनको जाना पड़ता था। वो चाहते थे कि बार-बार Rahul Gandhi भी आए, लेकिन Rahul Gandhi चौबीस जून दो हज़ार इक्कीस को वहां पर कोर्ट में हाजिर हुए, कोई फैसला नहीं सुनाया गया, जिरह हुई, मानहानि का मामला था, आए गई की परिस्थिति रहेगी, पूर्णेश गांधी समझ गए और उसके बाद उन्होंने सात मार्च दो हज़ार बाईस को, यानी पिछले बरस मार्च के महीने में गुजरात हाईकोर्ट में ट्रायल पर स्टे लगाने के लिए उन्होंने एक याचिका डाल दी कि आप इस पे स्टे लगा दीजिए। हाईकोर्ट ने कहा जब आरोप लगाने वाला ही कह रहा है स्टे लगाइए तो स्टे लगा दीजिए। लेकिन खेल शुरू होता है दो हज़ार तेईस में, जब अडानी और मोदी के रिश्तों को लेकर हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के बाद शेयर बाजार में हाहाकार मचता है।
12 लाख करोड़ रुपया जो वैल्यूएशन के आधार पर टिका हुआ था वह डूब जाता है। निवेशकों के भीतर आक्रोश, गुस्सा, देश के भीतर सवाल, इसकी जांच कौन करेगा? और सरकार आंखों पर पट्टी बांध लेती है, कानों में रुई ठूस लेती है। खेल यहीं से शुरू होता है। और उसके बाद Rahul Gandhi का जब भाषण होता है, उस भाषण में वो जब सिलसिलेवार तरीके से किस तरीके से सरकार और अडानी के रिश्तों का जिक्र करके सवाल करते हैं कि क्या है रिश्ता, तो इस भाषण के तुरंत बाद यानी 7 फरवरी को दिए गए भाषण के बाद 8 फरवरी को जानकारी आती है कि उनके भाषण का लगभग 80% हिस्सा स्पॉन्ज कर दिया गया, यानी हटा दिया गया है। अब वो दस्तावेज के तौर पर मौजूद नहीं रहेगा। माना यही गया कि दरअसल इसके पीछे सोच थी कि ये हिस्टोरिकली चीजें ना जुड़ जाए कि parliament के भीतर congress के नेता Rahul Gandhi ने क्या कहा था, क्योंकि जब जब लाइब्रेरी को टटोलिएगा आप और वहां पर तीन मूर्ति में जाइए या आप parliament की लाइब्रेरी में जानिए, तो अक्सर लोग प्राइम मिनिस्टर्स की फाइल देखते हैं, विपक्ष के नेता की या गांधी फैमिली की फाइल को जरूर देखते हैं क्या भाषण में कहा गया था। और वो एक उस पॉलिटिकल पार्टी के लिए आने वाले वक्त में एक मील का पत्थर होता है। यही स्थिति Rahul Gandhi के भाषण के साथ थी, लेकिन 80% हटा दिया गया कि आने वाले वक्त के जो सांसद होंगे वह उसको ना पढ़े ना जाने। 10 साल, 20 साल, 30 साल, 50 साल के बाद वो नहीं जाने कि कौन सी स्थिति थी, क्योंकि bjp तो मानकर चल रहे हैं कि तब भी रहेगी और congress तो अपने 1885 से चली आ रही है तो वो भी रहेगी। तो इन चीजों को लेकर और कॉरपोरेट के साथ जो क्रोनी कैपिटलिज्म का रिश्ता था, इस रिश्ते को लेकर तो पीवी नरसिम्हा राव के दौर में अटल बिहारी का वाजपेयी का भाषण और अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में कांग्रेसियों के भाषण की एक लंबी फहरिस्त है। मनमोहन सिंह के दौर में कौन सा भाषण अरुण जेटली ने नहीं दिया, आडवाणी जी ने नहीं दिया, मुरली मनोहर जोशी ने नहीं कहा, क्रोनी कैपिटलिज्म जो मनमोहन सिंह के साथ था, सारे भाषण मौजूद हैं। लेकिन Rahul Gandhi का भाषण सीधे प्राइम मिनिस्टर को कटघरे में खड़ा कर रहा है, तो उस भाषण को वहां से हटा दिया गया। लेकिन सवाल था कि भाषण सिर्फ हटा जी नहीं, उसके बाद 16 फरवरी को अचानक जो 7 मार्च 2022 को कहा गया था हाईकोर्ट में कि आप ट्रायल बंद कर दीजिए, 16 फरवरी को अचानक स्टे वापस ले लिया गया और गुजरात हाईकोर्ट के आदेश पर जो सीजीएम वहां पर थे हरीश हसमुख भाई वर्मा, उनको कहा गया कि आप तुरंत इस फाइल को खोलिए और अफरा तफरी में वो फाइल खुल गई और उसके तुरंत बाद 17 मार्च को एक आदेश दिया गया जिसको कहा गया हम सुरक्षित रख रहे हैं, इंतजार करते हैं।
किस लिए आदेश को सुरक्षित रखा गया 17 मार्च को? क्या उस दिन कोई दूसरा आदेश था या यही आदेश था और मौके की नजाकत को परखा जा रहा था? इस परिस्थिति से जब आप गुजरेंगे तो उसके बाद अगला सवाल यह आया कि 23 मार्च को जो आदेश सामने आया, 24 घंटे भी नहीं बीते कि उसके तुरंत बाद यह फैसला कर लिया गया कि दरअसल अब इनको सदस्यता रद्द की जाती है और 24 घंटे के भीतर कह दिया गया। और यह सारी परिस्थिति बतलाती है कि सब कुछ वेल स्क्रिप्टेड था, जिसके दायरे में सरकार किस दिशा में बढ़ रही थी सरकार को पता था। और जिसका जिक्र हम बार-बार करना चाहते हैं कि क्या जमानत के लिए Rahul Gandhi वहां वाकई तैयार नहीं थे, क्योंकि कुछ कांग्रेसियों के मैसेज जो वहां से मिलते हैं उसमें Rahul Gandhi कह रहे थे जमानत क्यों लूं, फैसला दे दिया है, मैं सजा भुगत लूंगा। लेकिन एक झटके में जैसे ही जमानत का जिक्र हुआ वैसे ही 30 दिन की जमानत दे दी गई कि आप अपील कर सकते हैं। इस अपील की प्रक्रिया के भीतर संसद ने इंतजार नहीं किया, लेकिन संसद के भीतर जब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नोटिफिकेशन जारी किया गया कि Rahul Gandhi की संसद सदस्यता रद्द की जाती है, उसके बाद मानकर चला गया कि अब ये बड़ी अदालत में अपील करेंगे, लेकिन अपील हुई नहीं है, अभी तक नहीं हुई है। और यही धड़कनें bjp के भीतर और देश के प्रधानमंत्री या गृह मंत्री जो सही मायने में bjp को अगुवाई कर रहे हैं, ये डबल इंजन जो है अपने तौर पर समूची bjp को अपने पीछे लेकर चल रहा है और इन्हीं के इर्द गिर्द का पूरा ताना बाना है। और आरोप जो विपक्ष लगा रहा है उसके दायरे में कोई दूसरा शख्स नहीं, यही दोनों आकर खड़े हो गए हैं। क्योंकि ईडी और सीबीआई का जिक्र और पुलिस का जिक्र होता है तो जाहिर है गृह मंत्री आएंगे। और जब अडानीज के साथ रिश्ते का जिक्र है, इस देश की इकोनॉमिक पॉलिसी और उसके जरिए देश की अर्थव्यवस्था के बंटेधार का जिक्र है, तो फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी आ रहे हैं उसके दायरे में। तो ये दोनों के ऑरा जो हैं, जो bjp के भीतर छाए हुए हैं, वो ऑरा खत्म ना हो जाए। और अगर ऑरा खत्म हो गया, यानी जो चमक है वो अगर खत्म हो गई, तो फिर 2024 तो बहुत दूर की गोटी है, उसको भूल जाइए। और जो जेल की गलती हुई या जेल चले गए, तो हमें लगता है कुछ पन्ने और आज खोल लीजिए। जयप्रकाश नारायण को जेल भेजकर इंदिरा गांधी ने बहुत बड़ी गलती की थी। इंदिरा गांधी के सलाहकार उस वक्त इंदिरा इज इंडिया कहने से नहीं कतरा रहे थे, तो जैसी इच्छा थी वैसे ही वो चल पड़ी। और उसके बाद मोरारजी देसाई आई तो वो मानकर चल रहे थे। मोरारजी देसाई की सरकार की जनता ने इंदिरा गांधी के खिलाफ मैंडेट उन्हें दिया है, तो उन्होंने इंदिरा गांधी को जेल में डाल दिया। वहां पर भी भूल हो गई। और इस प्रक्रिया को अगर मौजूदा वक्त से जोड़ने की कोशिश कीजिएगा तो कुछ सवाल आपके जहन में और होंगे कि क्या वाकई इतनी ताकत के साथ जो मोदी सत्ता खड़ी हुई है, Rahul Gandhi के जेल जाने भर से वह डिग जाएगी? दोबारा आपको 1977 के चुनाव परिणाम में भी लौटना होगा और उन्नीस सौ नवासी के चुनावी रिजल्ट को भी देखना होगा। दोनों वक्त Congress की ताकत बड़ी जबरदस्त थी। इंदिरा गांधी की ताकत का आप उस समय देखिए या फिर राजीव गांधी की ताकत को आप महसूस करने की शुरुआत कीजिए। ध्यान दीजिए, जिस तर्ज पे इंदिरा गांधी थी उस समय उनके पास तीन सौ बावन सीट थी, लेकिन 77 में हारी तो एक सौ चौवन सीट पर आ गई और जनता पार्टी और सहयोगियों ने मिलकर दो सौ पंचानवे सीट पाई और सरकार बना ली। लेकिन एक झटके में इंदिरा गांधी की जो सीट थी वह 50 परसेंट से ज्यादा नीचे गिर गई। वही मसला था, इमरजेंसी मुद्दा था, सबको जेल में ठूसना मुद्दा था और इन सब के बीच तुर्कमान गेट जो संजय गांधी के जरिए हुआ था वह भी मुद्दा था। लेकिन उसके तुरंत बाद जब जनता पार्टी आई, जो जिस बहुमत के साथ आई और जिस आक्रोश को संभाले हुए आई, वह भी दो से तीन साल भी चीजें चल नहीं पाई और ढहढा के गिर गई और उसी इंदिरा गांधी को जनता वापस ले आई, ये जानते समझते हुए कि इन्होंने इमरजेंसी लगाई है। यानी उस वक्त इंदिरा गांधी का जेल जाना और उस दौर के जो राजनीतिक घटनाक्रम थे, चाहे वो बेलछी कांड ही क्यों ना हो, उस प्रक्रिया को याद कीजिएगा तो आप कहेंगे बहुत पुरानी बात है। अगर वो पुरानी बात है तो bjp आज भी इमरजेंसी का जिक्र को करती है, इंदिरा गांधी का जिक्र को करती है। अगर सैंतालीस बरस पुरानी बात है, दरअसल राजनीति में कोई बात पुरानी नहीं होती है और इस देश के भीतर में पीढ़ियां दर पीढ़ियां राजनीतिक तौर पर उसकी सक्रियता और उसकी भावनाएं वैसी ही रहती है। तो घबराहट इस बात को लेकर है कि अगर Rahul Gandhi ने अपील नहीं की और जेल चले गए तब क्या होगा, क्योंकि जेल में अगर वह सात दिन भी रुक गए और उसके बाद अगर अपील हुई तो जेल से तो बाहर आ जाएंगे, लेकिन मैसेज जेल का बड़ा हो जाएगा और इस देश के भीतर में तमाम सांसद, हर दूसरा सांसद, हर तीसरा विधायक, उसको जेल में जाना पड़ेगा अगर इस देश के दरवाजे इस तरीके से राजनीतिक तौर पर चलने लगे तो। और राजनीतिक तौर पर हमेशा यह मानकर चला गया कि जी नहीं, वेंडेटा मत कीजिए, यानी किसी को सजा इस रूप में मत दीजिए जो राजनीतिक तौर पर आने वाले वक्त में उन्हीं पर भारी पड़ जाए। लेकिन एक दूसरी स्थिति देखिए, मौजूदा वक्त में 303 सीट bjp के पास है, राजीव गांधी के पास तो 414 सीट थी। आरोप क्या लगे थे? बफोर्स कांड था। आरोप किसने लगाया था? वीपी सिंह ने लगाया था। वीपी सिंह कौन थे? राजीव गांधी के उसमें फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे। आरोप का सिलसिला भीतर से शुरू हुआ था। यहां पर क्या मामला है? यहां बीस हजार करोड़ का मामला Rahul Gandhi ने उछाल दिया है और अडानीस के पास वो बीस हजार करोड़ रुपए कैसे आए ये बताना होगा। एक के बाद जो योजनाएं अडानीस की थी वो कैंसिल कर रहे हैं। उन्हें समझ में आ गया अंतर्राष्ट्रीय तौर पर ही पैसा है और अगर अंतर्राष्ट्रीय तौर पर पैसा की आवाजाही उनकी कंपनी में बंद हो गई तो कंपनी डेवलप कैसे करेगी? भारत के भीतर पैसा है नहीं और शेल कंपनियों को लेकर इसीलिए एक लकीर खींची गई इस देश के भीतर में। लेकिन आपको जानकर हैरत होगी कि शेल कंपनियों को लेकर जो सरकार ने जवाब दिया 21 मार्च को parliament के भीतर राज्यसभा में लिखित जवाब दिया, उसमें कहा कि शेल कंपनियों की कोई डेफिनेशन उनके पास है नहीं। वो बार-बार जानकारी देते रहे कि कैसे ब्लैक मनी रन करती है, कैसे हवाला रैकेट चलता है, कैसे शेल कंपनियां चलती हैं, लेकिन शेल कंपनियों की जब डेफिनेशन पूछी गई तो सरकार बता पाने में सक्षम नहीं थी। यानी अगर आरोपों की फेरिस्त को समझना शुरू करें तो राजीव गांधी 2414 सीटों के साथ जो उन्नीस सौ चौरासी में मौजूद थे, 1989 में उनकी सीटें आधी से भी कम हो जाती हैं, 197 सीट पर आ जाते हैं। हालांकि वीपी सिंह को सिर्फ 143 सीट मिलती है, लेकिन समर्थन देने के लिए वह तमाम लोग आ जाते हैं जो एक दूसरे को राजनीतिक तौर पर दूरी रखते थे। वो bjp और लेफ्ट का जिक्र आप कर सकते हैं। यानी राजनीति जब सत्ता के हाथ से फिसलती है तो विपक्ष को लेकर जनता सक्रिय नहीं होती है, बल्कि उसके निशाने पर सिर्फ सत्ता और सत्ता का वो चेहरा ही रहता है। और Rahul Gandhi का जेल जाना और अपील ना करना और स्क्रिप्ट के तहत किस तरीके से किस केस को कब खुलना है, कौन सा आदेश हाईकोर्ट देगा, किस तरीके से चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट उस पर सुनवाई शुरू करेगा और कैसे वो फैसला आएगा और फैसला आने के बाद कैसे parliament सक्रिय हो जाएगी, जिसको चला पाने में स्पीकर महोदय सक्षम नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि सहमति बन नहीं रही है। आज भी लोकसभा शुरू हुई, एक मिनट का वक्त नहीं लगा, उन पर चंद दस्तावेज कागज फेंके गए, उन्होंने कहा स्थगित 4 बजे तक, 4 बजे फिर शुरू, उस समय तुरंत बाद फिर स्थगित। राज्यसभा की भी कमोवेश यही स्थिति, लेकिन वो parliament सक्रिय है सदस्यता रद्द करने के लिए और वो parliament चाहती है कि संसद सदस्य parliament के भीतर आए। यानी अंतर्विरोध की यह पराकाष्ठा है कि हम सदस्यता रद्द करने के लिए सक्रिय हैं और हम इसलिए भी सक्रिय हैं कि parliament सज जाए और पार्लियामेंट्रीज भीतर आ जाएं। तो पार्लियामेंट्रीज भीतर भी आए और उनकी सदस्यता रद्द करने की दिशा में आप कदम भी उठा लें। ये सारी चीजें बहुत पारदर्शी होती चली जा रही हैं। यानी सजा का ऐलान हो या कानून को अपने लिहाज से चलाना हो या सत्ता जिस स्क्रिप्ट को लिखती है वो ये मानकर चलती है कि सामने वाला इस दिशा में जाएगा। तो हो क्या रहा है यह भी आखिर में समझने की इसलिए जरूरत है क्योंकि जो पहला पत्र विपक्ष की तरफ से प्रधानमंत्री को भेजा गया था, उस पत्र में 8 पॉलिटिकल पार्टीज के 9 नेताओं के हस्ताक्षर थे, जिसमें साफ तौर पर लिखा गया था भारत में डेमोक्रेसी नहीं ऑटोक्रेसी है। उस समय इन 8-9 पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा था हमने Congress और लेफ्ट को अप्रोच नहीं किया, यानी कहीं ना कहीं उस समय तक एकजुटता नहीं थी।
उसके बाद जब ईडी का सवाल आया तो 14 पॉलिटिकल पार्टियों ने हस्ताक्षर किए और सुप्रीम कोर्ट में यह मामला दिया कि ईडी के चीफ जो हैं उनको तीन-तीन बार एक्सटेंशन मिल जाता है और उनकी पूरी जांच की प्रक्रिया इस देश से हटकर पॉलिटिकल वे में चल रही है। अब पांच जुलाई, पांच अप्रैल को सुनवाई होनी है, उसका इंतजार करते हैं। लेकिन 8 पॉलिटिकल पार्टी पत्र भेजती है, 14 पॉलिटिकल पार्टी ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगाती है। और आज जब विरोध की स्थिति आई तो 18 पॉलिटिकल पार्टी एक साथ खड़ी हो गई और जो ममता बनर्जी की टीएमसी इससे पहले शामिल नहीं हो रही थी उसको भी समझ में आ गया कि इस राजनीति को साधने के लिए अब साथ खड़े होना होगा। और शायद यह स्क्रिप्ट बिल्कुल नहीं थी bjp के पास या मोदी शाह के पास यह स्क्रिप्ट तो नहीं थी। तो राजनीतिक तौर पर इस वक्त गेंद जो है वह congress के पाले में है। यह गेंद Rahul Gandhi की आने वाले वक्त की रणनीति को लेकर है। यह गेंद दरअसल भारत की राजनीति में जो भी आने वाले वक्त में तय होने वाला है उसको लेकर जेल या फिर जमानत के बाद अपील करते हुए इस पूरे मामले को क्वैश कर कर संसद में दोबारा लौट आने की स्थिति। इन तीन परिस्थितियों के साथ दो परिस्थिति और समझ लीजिए, जब parliament के भीतर विपक्ष की कोई हैसियत नहीं है तो उस parliament के भीतर Rahul Gandhi आकर क्या करेंगे। दूसरा सवाल, जो पदयात्रा उन्होंने की और देश भर के भीतर से जो स्पार्क उन्हें मिला, तो अब उन्हें समझ में आ गया कि जनता के बीच या तो सशरीर रहना होगा या फिर अपने विचारों को वहां ले जाना होगा, या उसके ठीक समानांतर विपक्ष के तौर पर मौजूद रहते हुए सत्ता की विचारधारा जनता को समझा देनी होगी। देखिए ये हालत है। तीनों परिस्थितियों में लगता ऐसा ही है कि जो bjp की धड़कनें बढ़ी हुई हैं वो धड़कनें और बढ़ेगी, क्योंकि Rahul Gandhi का जेल जाना और अपील ना करना शायद भारत की राजनीति का एक ऐसा मोड़ साबित हो सकता है जो 2024 के चुनाव को सीधे जनता के जरिए बड़े फैसले में तब्दील होते हुए देखने की स्थिति में लाकर खड़ा कर दे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।